राम राम जी। राजीव दीक्षित जी का नाम तो आप सब भाइयों ने सुना ही होगा, जिन्होंने एक आंदोलन चलाया था भारत को स्वदेशी की तरफ कैसे लेकर जाएं। राजीव दीक्षित जी कहते थे कोलगेट मत करो, दातुन करो दातुन, पेप्सी मत पियो, नींबू पानी पियो, गन्ने का जूस पियो, बहुत सारे जूस है वो सब पियो, फायदा होगा। नशा छुड़वाने का इलाज फ्री में बता दिया सिर्फ अदरक से। वो कहते थे हॉर्लिक्स, कॉम्प्लान, बॉर्नवीटा ये सब मत पियो, इनसे अच्छा मूंगफली खाओ, बादाम खाओ, चना खाओ, सस्ता भी पड़ेगा और प्योर भी है, नेचुरल भी है और किसान का फ़ायदा होगा हमारे देश के। जब कुछ लोगों ने हमारे देश में इंजेक्शन लगाकर बॉडी बनाने की शुरुआत की थी, तभी राजीव दीक्षित जी ने बोल दिया था कि ये इंजेक्शन एक स्टीरॉइड है जो कि सबसे पहले तो नपुंसक बनाएगी जो भी इसको लेगा। एक आदमी का वेट एक क्विंटल से ऊपर चला गया था, उसने सभी देशों में जाकर सभी तरह के एक्सरसाइज, सप्लीमेंट, सभी तरह की ट्रेनिंग ली, लेकिन उसका वजन नहीं घटा। राजीव दीक्षित जी ने जब वो राजीव दीक्षित जी से मिला, राजीव दीक्षित जी ने कहा कि सिर्फ भोजन और पानी का नियम सही करो। पानी का नियम उनको बताया, भोजन का नियम उनको बताया। आठ दस महीनों में उस आदमी का रुख बदल गया, बिल्कुल फिट हो गया वो आदमी। बहुत सारे हमारे यहाँ के गद्दार लोगों की पोल खोली उन्होंने, राजीव दीक्षित जी ने एलोपैथी की पोल खोली, नेताओं की पोल खोली जो गद्दार नेता थे उनकी पोल खोली, जो बड़ी बड़ी कंपनियां जो लूट रही है उनकी पोल खोली, और उन कंपनियों के प्रोडक्ट जो है जिनका कोई यूज़ ही नहीं है उन फालतू प्रोडक्ट को हटाकर उनकी जगह क्या यूज़ करे, स्वदेशी क्या प्रयोग करे वो बताया। मतलब नॉलेज दी लोगों को, एक अच्छी शिक्षा दी। तो उन्हीं में से किसी ने राजीव दीक्षित जी को जहर दिया और उनका देहांत हो गया तीस नवंबर दो हज़ार दस को। लेकिन उनके जो नुस्खे हैं वो आज भी हंड्रेड परसेंट काम करते हैं और सब आयुर्वेद के आधार पर बताए गए हैं। और इन नुस्खों को अगर आप अपनाओगे तो भाई आपकी बॉडी ग्रोथ होगी, मसल्स ग्रोथ होगी, और अगर आप जिम करते हो, वर्कआउट करते हो तो आपको फास्ट रिजल्ट मिलेंगे। और इसमें इस वीडियो में आपको बहुत कुछ असरदार tips मिल जाएंगे जिससे आपको बहुत फ़ायदा होगा, आप कभी बीमार नहीं पड़ोगे, आपकी सभी बॉडी की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, एक सुंदर और बलशाली शरीर का निर्माण होगा। राजीव दीक्षित जी कहते हैं कि हर रोज़ एक ग्राम चूना खाओ, हर रोज़ खाना चाहिए। चूना जो सफ़ेद रंग का होता है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। एक गेहूं के दाने जितनी मात्रा में दही लस्सी में डालकर हर रोज़ खाओ और तीन महीने बाद आपका शरीर बिल्कुल लोहा बन जाएगा। अगर लगातार ऐसे आप खाते हो, आपकी जो फिटनेस है वो बिल्कुल फास्ट रिजल्ट देने लग जाएगी, आपकी ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। राजीव दीक्षित जी कहते हैं शरीर को हर रोज़ शुद्ध करने का सबसे अच्छा तरीका है पानी को खूब उबाल लो, उसमें थोड़ा सा गुड़ डालो, थोड़ा सा नींबू निचोड़ दो और चाय की तरह से उसको पियो। शरीर की सभी गंदगी मूत्र के द्वारा बिल्कुल निकल जाएगी, साफ हो जाएगी। हर रोज़ आपका शरीर साफ होगा, शरीर एकदम से शुद्ध हो जाएगा। और जो भी आपके पेट में जहर है या पूरी बॉडी में कहीं पर भी जहर है वो सब हर रोज़ थोड़ा थोड़ा निकलता रहेगा, आपकी बॉडी शुद्ध हो जाएगी बिल्कुल एक महीने के अंदर। और जितने भी मतलब गंदगी की वजह से जितना भी नुकसान होता है, पिंपल्स निकलना और भी बहुत सारा नुकसान, कब्जी रहना, ये सब सब खत्म हो जाएगा। पेट का सिस्टम बिल्कुल स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। अब बात आती है मेरे भाइयों ताकत बढ़ाने की, शरीर में बल बढ़ाने की, शरीर को तगड़ा बनाने की, शरीर की स्पीड बढ़ाने की, स्टेमिना बढ़ाने की। राजीव दीक्षित जी कहते हैं कि चना खाओ।
घोड़ा चना खाता है और दुनिया में सबसे ज़्यादा ताकत घोड़े में होती है। जब भी किसी की ताकत मापी जाती है तो हॉर्स पावर से ही मापी जाती है, नोट करो इस चीज़ को। इसलिए चना खाओ, देसी चना, अलग अलग तरीके से चना खाओ, सुबह भिगोकर खाओ, भुना चना खाओ, गुड़ के साथ खाओ। भुना चना जो होता है वो आप गुड़ के साथ खा सकते हो दिन में। जो गेहूं का आटा जिसकी आप रोटी खाते हो उसमें चने का आटा मिक्स कर दो। बस ये तीन तरीके, इन तीन तरीके से अगर आप चना अपनी दिन की खुराक में ऐड कर लेते हो तो भयंकर ताकत मिलेगी, भरपूर प्रोटीन मिलेगा। और भाई अगर आप भयंकर वर्कआउट करते हो तो भयंकर मसल्स ग्रोथ होगी, बॉडी ग्रोथ होगी। और भाई जब ताकत आपके अंदर बढ़ेगी तो फिर अपने आप शरीर को आप कैसा भी बना लेना। देखो कितने सस्ते में और कितना आसान तरीका राजीव दीक्षित जी ने खुराक का बता दिया है ना। और ये तरीका सौ परसेंट काम करेगा, अपना कर देखना मेरे भाई। और चलो एक कड़वी सच्चाई बताता हूँ, ये जो तरीका राजीव दीक्षित जी ने बताया चने वाला, इसको बाहर की कंपनियाँ या फिर बाहर के कुछ लोग या फिर कुछ स्टडीज़ जो कंपनीज हैं ये इसको देहाती भोजन या फिर कुछ ऐसा बताएंगे कि इसके अंदर कोई क्वालिटी है ही नहीं। मेरे पास खुद कॉल आते हैं, वो बोलते हैं कि जो मतलब कंपनी से मैं नाम नहीं लूँगा, वो बोलते हैं कि जी आप दालें खाते हो पूरा दिन, चना खाते, बादाम जो भी खाते हो, जितने भी फूड है हमारे यहाँ के, इनसे प्रोटीन पूरा नहीं होता, ये नहीं होता, वो नहीं होता, इसलिए ये सप्लीमेंट लो, इससे आपका प्रोटीन पूरा होगा, ये होगा, वो होगा। तो भाई इस तरह है ये अपने सप्लीमेंट, अपना प्रोटीन बेचने के लिए हमारे भारत के जो प्रोटीन वाले फूड है उनको बदनाम करते हैं, उनको देहाती बोलते हैं, उनको लो लेवल का साबित करते हैं। लेकिन और ये कड़वा सच है, समझ रहे हो, ये सच है। पहले भारत के लोग यही चना गुड़ खाते थे और सबके अंदर भरपूर बल होता था, इसीलिए इन लोगों की बातों में मत आना बस। फिर उसके बाद बात आती है बुद्धि में बल बढ़ाने का तरीका, बुद्धि को तीव्र करने का तरीका। राजीव दीक्षित जी कहते हैं स्मरण शक्ति बढ़ाने के लिए, बुद्धि को तीव्र करने के लिए देसी गाय का देसी घी की दो दो बूंदे रात को नाक में डालकर सो जाएं। इससे आपका जो दिमाग है वो बहुत शार्प होना शुरू हो जाएगा बहुत जल्दी। उसके बाद राजीव दीक्षित जी एक आहार और बताते हैं, मक्खन और मिश्री, ये हर रोज़ खाओ सुबह, जो कि श्री कृष्ण भगवान जी का मनपसंद आहार है। और बाहर की कुछ स्टडीज़ कहती है कि मक्खन, देसी घी ये सब खाने से फैट आता है, फालतू का कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है। तो भाई वो बाहर के बने हुए बटर के बारे में है। जो हमारे यहाँ शुद्ध मक्खन देसी घी बनता है, गाँव में बनता है जो घर घर में, वो सबसे पावरफुल होता है, उसका कोई एक परसेंट भी नुकसान नहीं, उसका कोई नुकसान नहीं, सबसे जल्दी वो पचता है और वो भयंकर ताकत का निर्माण करता है। तो भाई ये थे कुछ राजीव दीक्षित जी द्वारा बताए हुए वो टिप्स, जिनको अगर आप फॉलो करोगे ये कभी फैल नहीं होंगे भाई। बस एक ही शब्द, यही लाइन कहना चाहूँगा। और बाकी मतलब टिप्स तो हज़ारों में है इनके, तो वो आप देख भी सकते हो अलग से ही सर्च करके, लेकिन अपने चैनल के हिसाब से जो मेरे भाई कमेंट करते हैं उनके हिसाब से मैंने कुछ छांट कर टिप्स वो इस वीडियो में बताए हैं, ठीक है। बाकी अगली वीडियो किस पे चाहिए मुझे कमेंट कर सकते हो। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।